हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज के इस वीडियो के माध्यम से TRD Construction का जॉब प्रोफाइल रेलवे में कैसा होता है, इससे रिलेटेड डिटेल जो है आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे। काफ़ी लोग क्वेरी कर रहे थे। तो TRD Construction का एक्चुअली वर्किंग इस प्रकार रहता है, जहाँ भी आपका एक्चुअली अपॉइंटमेंट होगा किसी न किसी कंसर्न डिवीज़न में या जोन में, तो वहाँ पे जो नए रेलवे लाइन का जो कंस्ट्रक्शन किया जा रहा होगा या कहीं पर जो है डबलिंग वगैरह का कार्य किया जा रहा होगा, सिंगल लाइन अगर है वहाँ पर डबल लाइन का कार्य किया जा रहा है या नए रेलवे लाइन का कंस्ट्रक्शन किया जाता है, तो वहाँ पे क्या है ट्रैक का लेइंग करने के बाद जो है इलेक्ट्रीफाई किया जाता है सेक्शन को। ओ एच ई का जो मास्ट जो है वो लगाए जाते हैं, खंभा इलेक्ट्रिक का, उसके बाद जो है ओ एच ई का वायर लगाए जाते हैं, ओवरहेड इक्विपमेंट वायर, ताकि जब नए एक्चुअली जो रेलवे लाइन ओपन हो तो वहाँ पे जो है इलेक्ट्रिक पे गाड़ियाँ चलें। तो उसमें आपका कार्य क्या रहता है, सारा ये कार्य जो है कॉन्ट्रैक्टर के सुपरवाइज़र करवाता है, कॉन्ट्रैक्टर के माध्यम से करवाए जाते हैं। आपको सिर्फ ये कार्य देखना रहता है कि जो रेलवे का ड्राइंग है उस प्रकार से कार्य ये कंसर्न कॉन्ट्रैक्टर के सुपरवाइज़र करवा रहा है कि नहीं। अगर नहीं करवा रहा तो आपके जो हायर ऑफिसर है उसको इस चीज़ के बारे में जो है वाकिफ़ कराना। और अगर आपसे अगर आपको भी जो है कभी कभार सप्ताह में या फिफ्टीन डेज़ में जो है साइट पर विजिट करना पड़ता है, और इसके अलावा जैसे आपके हायर ऑफिसर हैं वो भी विजिट करेंगे। इसके अलावा कभी कभार जैसे आप देखते होंगे वहाँ पे साइट वगैरह पे गाड़ी वगैरह का समस्या रहता है, तो कॉन्ट्रैक्टर वगैरह का जो गाड़ी होता है उसके माध्यम से भी आप जा सकते हैं, या जो ऑफिस वगैरह में जो रहता है पिकअप बोलेरो टाइप, उससे भी आप साइट वगैरह पे विजिट कर सकते हैं। और वर्क लोड वगैरह जो है काफ़ी कम ही रहता है क्योंकि कॉन्ट्रैक्टर कार्य कराता है। दूसरा सेफ्टी से रिलेटेड कोई वर्क नहीं रहेगा आपको, काहे कि वहाँ पे आ, कोई रेलवे आ, का गाड़ियाँ जो है चल नहीं रही है, नए रेलवे लाइन कंस्ट्रक्शन किए जाते हैं, तो वहाँ पे कोई ऐसा सेफ्टी वगैरह का इशू नहीं रहता है जब तक कि वो एक्चुअली ओपन ना हो जाए गाड़ी के मूवमेंट के लिए। तो दूसरा आपको लाइफ स्टाइल वगैरह बढ़िया रहेगा। अच्छे सिटी में ही जो है डिप्टी सी का जो है ऑफिस रहता है, वहीं पर आपकी पोस्टिंग होगी और आपको साइट वगैरह जो है विजिट करना आता है। तो यही एक्चुअली वर्किंग रहता है। और अगर आपको मौका मिलता है तो ज़रूर जो है एक्चुअली TRD Construction का जॉब आप ज्वाइन करें, काफ़ी बढ़िया रहेगा, वर्कलोड वगैरह काफ़ी कम है। आशा करते हैं इस वीडियो के माध्यम से जो है TRD Construction का जॉब प्रोफाइल रेलवे में कैसा होता है, इससे रिलेटेड डिटेल जो है आज के इस वीडियो में आपको समझ में आया होगा। अगर आपको चैनल अगर अच्छा लगता है जरूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। धन्यवाद।